योनिक होस्पिटल बना मौत का सौधागर मृतक महिला के परिजनों ने योनिक होस्पिटल के डॉक्टर पर लगाया लापर वाही का अरोप देखे हमारी खास रिपोर्ट हर दोई से सामने आ रहे हैं शहबाद के ग्राम गोरिया निवासी मन्निलाल के अनुसार उसकी पत्नी गीता की तेरा तारी को अच्वानक तबियत बिगड़ी जिसके बाद परिजन गीता को लेकर शहबाद के महला सैधी खेल इस्थित योनिक होस्पिटल लेकर पहुचे परिजनों का आरोप है कि सुभाद 10 बजे वागीता को लेकर के अस्पिताल पहुचे थे रात लगबग 11 बजी के करीब बिना डिगरी के डॉक्टर ने महला का गलात ओपरेशन कर दिया और थोड़ी देर के बाद महला की हालत भी करने लगी जिसके बाद डॉक्टरों ने आननफानन में महला को लखनव के एक निजी अस्पिताल के लिए रिफर कर दिया जहां पर शुक्रवार को महला की मौत हो गई महला की पती मनिलाल का कहना है कि यूनिक हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने लगबग 1 लाक रुपिया इलाज के नाम पर हमसे लिया है और लापरवाही बर्ती जिससे उसकी पत्नी की मौत हो गई मौने तक महला के पती ने सम्मंदित विभाग के अधिकारियों से शिकायत करने की बात कही है आपको बता देए कि यूनिक हॉस्पिटल इससे पहले भी चर्चाओ में रहा है आए दिन लोगों के जिन्दगी के साथ खिलवार कर रहा है सब्सक्राइब करने कर दिया तुरंत हमें राती में नौ बजे सब्सक्राइब कर दिया लखनव राधानी हस्पिटल में वहां भी अस्पताल आईसा है वहां भी उमस को ले बेटे को डिगरी होल्डर है डाक्टर बुलाते हैं खाली कि राये पे एक हजार रुपर फिस लेता तुमारी दवा लिखके चला जाता यहां किस हस्पिटल में सब्सक्राइब फिर अब क्या कंडिशन है उसमें जब अप्रेशन हुआ तुमें चार डाक्टर थे अंदर रोहन गौतम नभीपुर के कासिम और काना उनका एक सतेंदर बर्मा से जानपुर वाले जे चार लोग थे इन्होंने आप्रेशन घलत कर दिया वह आप्रेशन ही पग गया अंदर से उसी का फॉल्ट है इंफेक्शन फाइल गया मरीज को क्या हुआ है मरीज का तम हो गया है